तो बच्चों प्रीवियस क्लास में हमने पढ़ा था production function, प्रोडक्शन के बारे में हमने पढ़ा था और शॉर्ट रन production function पढ़ा था और लॉन्ग रन production function पढ़ा था। जिसने वो वीडियो नहीं देखी है पहले आप वो वीडियो देखिए। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप ऑफ प्रोडक्ट, तो आइए शुरू करते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात कर रहे हैं टाइप ऑफ प्रोडक्ट की, या फिर आप इसको बोल सकते हैं टाइप ऑफ प्रोडक्शन, जिसके अंदर सबसे पहला जो टाइप ऑफ प्रोडक्ट है दैट इज़ टोटल प्रोडक्ट, दूसरा है marginalproduct और तीसरा है averageproduct, जिसकी हम लोग बात ऑलरेडी प्रीवियस क्लास में भी कर चुके हैं यूटिलिटी के साथ, समथिंग लाइक वैसा ही होता है। तो आइए शुरू करते हैं टोटल प्रोडक्ट से। तो हम बात कर रहे हैं टोटल प्रोडक्ट की। टोटल प्रोडक्ट क्या होता है? Total product is the total amount of goods and services produce in a given period by using various factor of production. Various factor of production, factor of production दो प्रकार के होते हैं जो आपको बताया था। पहला फिक्स फैक्टर जैसे लैंड, बिल्डिंग, मशीन, इस टाइप की चीज़ें, और दूसरा आपका बताया था वेरिएबल फैक्टर जो वेरिएट करते हैं प्रोडक्शन के साथ पे, जैसे कि लेबर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, इस टाइप की चीज़ें। तो इन दोनों से, इन दोनों का यूज़ करके जो भी प्रोडक्ट हम लोग टोटल प्रोडक्ट बनाते हैं उसको बोलते हैं टोटल प्रोडक्ट। तो total product is the sum of MP भी बोलते हैं, marginalproduct का टोटल को भी टोटल प्रोडक्ट बोलते हैं। अभी हम लोग आगे इसको टेबल से ज़्यादा क्लियर करेंगे। और दूसरा हम लोग बोल सकते हैं total product is equal to multiplication of average product and जो भी उसमें फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, जो वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन लगा है उसको मल्टीप्लाई करके average product मल्टीप्लाई लेबर हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। तो इसलिए T P equals to A P multiply L, है ना। तो इसको हम लोग ज़्यादा क्लियर करेंगे आगे टेबल के माध्यम से। तो आई होप कि अभी आपको ये समझ में आ गया होगा। आइए इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। यहाँ पर हमने जो फिक्स फैक्टर है उसको लैंड लिया हुआ है और जो वेरिएबल फैक्टर है उसको हमने लेबर लिया हुआ है। एज you see यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिक्स फैक्टर कांस्टेंट है हर लेवल पे और वेरिएबल फैक्टर को हमने बढ़ाया है क्योंकि हमको प्रोडक्शन बढ़ाना है। तो फर्स्ट जब हमने, जब हमारे पास एक लैंड था और एक लेबर यूज़ हो रहा था तो वहाँ पे हमारा 40 का प्रोडक्शन हो रहा था। सडनली हमने उसको 2 किया तो 90 का हो गया। एज you know कि जैसे जैसे हम लोग वेरिएबल फैक्टर्स को इंक्रीज़ करेंगे वैसे वैसे आपका प्रोडक्शन बढ़ता रहेगा, है ना। बट एक टाइम आता है जब वो कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि आप एक ज़मीन पे 5 लेबर अगर यूज़ कर रहे हो, आपके पास ज़्यादा की लिमिट नहीं है, तो आप ज़्यादा प्रोडक्शन वहाँ से नहीं कर सकते।
है ना। तो फाइव टू सिक्स हुआ जैसे ही, तो वो कांस्टेंट रहा, 180 टू 180 ही रहेगा, क्योंकि आप उससे ज़्यादा प्रोडक्शन वहाँ पे कर ही नहीं सकते हो, है ना। तो सबसे पहले आप देख रहे होंगे वन पे 40 था, टू पे 90 और थ्री पे 130। अब आप ऐसा बोलोगे वन पे 40 और टू पे 90 कैसे हो गया, क्योंकि देखो शुरू में वो फुल्ली यूटिलाइज्ड नहीं हो रहा है पूरी ज़मीन। एक आदमी एक ज़मीन पे थोड़े टुकड़े पे काम कर रहा होगा, दो आदमी ज़्यादा पे काम करेगा, तीन आदमी और ज़्यादा पे काम करेगा। तो इसलिए जैसे जैसे लोग बढ़ रहे हैं वैसे वैसे पूरी ज़मीन का यूटिलाइजेशन हो रहा है। जैसे जैसे यूटिलाइजेशन हो रहा है प्रोडक्शन बढ़ता रहेगा, लेकिन एक लिमिट तक ही बढ़ सकता है, क्योंकि फिक्स फैक्टर भी तो एक लिमिट तक ही प्रोडक्शन दे सकता है ना। तो इसलिए फाइव टू सिक्स में जैसे ही हम लोग आए, हमने वहाँ पे कांस्टेंट रखा है 180 एंड 180, ठीक है। और जैसे ही फिर सिक्स टू सेवन आए तो 160 हो गया। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न बिल्कुल फेयर सा है कि क्राउडेड एरिया में ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं हो सकता। आई बात समझ में? तो आप समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए एक किचन पे अगर चार लोग काम कर सकते हैं, तो वहाँ पे अगर हम लोग आठ लोगों को भेज दें प्रोडक्शन करने के लिए, तो वहाँ पे क्राउड उतना ज़्यादा हो जाएगा कि वहाँ पे काम होगा ही नहीं, है ना। जितना प्रोडक्शन चार लोग कर रहे होंगे उतना प्रोडक्शन आठ कभी नहीं कर पाएंगे, है ना, क्योंकि एरिया तो उतना ही है, या फिर हमने किचन की क्वांटिटी भी बढ़ानी पड़ेगी। तो it is clear from the table on increasing variable factor with fixed factor, TP increase कहाँ तक बढ़ रहा है, सिक्स्थ यूनिट तक, है ना, यहाँ तक तो बढ़ रहा है, लेकिन सिक्स्थ यूनिट में क्या हुआ, वो कांस्टेंट रहा, है ना। बट क्या हुआ, at six unit the labour the total production is maximum, but after employing seventh unit of labour TP decreases. अब डिक्रीज क्यों हुआ आप समझ सकते हैं, क्योंकि क्राउड की वजह से। जैसे जैसे क्राउड बढ़ जाएगा वैसे वैसे प्रोडक्शन आपका कम हो जाएगा। अगर आप और ज़्यादा क्राउड बढ़ा दोगे तो भाई इतनी ज़्यादा भीड़ हो जाएगी, काम करने लायक जगह ही नहीं बचेगी, तो डेफिनेटली वो आपका प्रोडक्शन और कम हो जाएगा, ठीक है ना। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा।
तो अब हम लोग देख रहे हैं मार्जिनल प्रोडक्ट क्या होता है, है ना, जिसको एमपी बोलते हैं। Marginal product is the change in total product, यानी कि टोटल प्रोडक्ट में कितना बदलाव आया, किस चीज़ से बदलाव आया। जैसे जैसे हम लोग वन मोर और less unit of variable factors को बदल रहे थे, वैसे वैसे उसमें टोटल प्रोडक्ट में बदलाव आ रहा था, तो उसी को मार्जिनल प्रोडक्ट कहते हैं। अगर हमने एक यूनिट ऑफ वेरिएबल प्रोडक्ट बढ़ाया तो उससे कितना बदलाव आया टोटल में। आइए इसका फॉर्मूला देखते हैं। M P N equals to T P N minus T P N minus one, है ना। तो एम पी एन जो है वो मार्जिनल प्रोडक्ट को डिनोट करता है, टी पी एन जो है वो, वो टोटल प्रोडक्ट को डिनोट करता है एक सक्सीडिंग यूनिट को, और T P N minus one एक प्रीसीडिंग यूनिट को बताता है। इसको ज़्यादा क्लियर करेंगे हम लोग टेबल से। तो ये था आपका फॉर्मूला, और एक और तरीके से इसको निकाला जा सकता है, M P equals to change in T P upon change in labour.
तो आइए इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। वही एग्जाम्पल जो हमने पहले लिया था, भाई इसमें मार्जिनल प्रोडक्ट ज़्यादा बढ़ा देंगे हम लोग। टोटल प्रोडक्ट आप देख सकते हैं, पहले भी आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं ये बात को। फाइव और सिक्स में कांस्टेंट रहेगा और सेवन में नेगेटिव हो जाएगा। अगर हम लोग एमपी निकालें नंबर वन क्वांटिटी पे तो forty minus zero is forty. अगर हम लोग निकालें सेकेंड नंबर पे तो ninety minus forty is fifty, है ना। फिर हम लोग थर्ड पे निकालें इसी तरह से one thirty minus ninety that is forty. इसी तरह से आप लोग आगे भी निकाल सकते हैं। अगर मान लीजिए हम लोग सेवन्थ पे निकालें one sixty minus one eighty that is negative, वो आ जाता है माइनस ट्वेंटी, यानी कि वहाँ पे काम ही नहीं हो रहा है, वहाँ पे काम की चोरी हो रही है, है ना, वहाँ पे काम कम हो रहा है। तो इससे आप लोग समझ सकते हैं कि मार्जिनल प्रोडक्ट कैसे कैलकुलेट किया जाता है। अब बात करते हैं एवरेज प्रोडक्ट की। तो एवरेज प्रोडक्ट क्या होता है? Average product is per unit production of variable factor, यानी कि वेरिएबल फैक्टर पे आप कितना यूनिट ऑफ प्रोडक्शन कर सकते हैं, यानी कि एक वेरिएबल फैक्टर कितना प्रोडक्शन कर रहा है, that is average product. ठीक है, और इसको कैलकुलेट करने के लिए क्या फॉर्मूला है? A P equals to T P upon L, यानी कि अगर आपने एवरेज प्रोडक्ट निकालना है तो आपने डिवाइड करना पड़ेगा टी पी को एल से। एल मतलब वेरिएबल कॉस्ट, यहाँ पे हम लोग लेबर ले रहे हैं वेरिएबल कॉस्ट को। ठीक है, तो इसको ही ऐसे ही करके आपका एवरेज प्रोडक्ट कैलकुलेट हो सकता है। आइए इसको टेबल से समझते हैं।
आइए इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। वही एग्जांपल जो हमने पहले भी लिया हुआ है, जहाँ पे आप देख सकते हैं टीपी जो है वो रेगुलर बढ़ रहा है because हमने वेरिएबल फैक्टर्स बढ़ाए हुए हैं। तो एवरेज प्रोडक्ट अगर हम निकालें सेकेंड यूनिट का तो 90 upon two that is 45। अगर हम थर्ड यूनिट का निकालें 130 upon three that is 43.3 something. और अगर हम सेवन्थ का निकालें तो 160 upon seven that is 22.8। तो इस तरह से आप लोग ई ए पी जो है वो कैलकुलेट करेंगे। तो I hope कि आपको इस एग्जाम्पल के थ्रू भी समझ में आ गया होगा कि ए पी कैसे कैलकुलेट करना है, और आपको तीनों के तीनों ही आपको पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। आज हमने पढ़े total product, marginal product and average product. Next class में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।